हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं क्या यार वांच तुभसे एक मिरिट भी अंदर नहीं रुका गया क्या यार तुम तो वार गए मैं टेंशन नहीं लेता यार क्या यार गाइस तुम लग पानी के अंदर एक मिरिट भी अपनी सांस नहीं रोख सकते कॉम्पेटिशन क्या खाग जीत होगे अब इस्से जादा पानी के अंदर मैं नहीं रुख सकता हूँ रोहे, यह टाइम क्या हुआ? अब साड़े तीन बजरे है यार साड़े चार बजे कॉंपेटिक्शन के लिए पहुंचना है यार चलो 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 अरे काईस क्या चलो चलो अंशुल अभी भी पानी के अंदर है अरे अंशुल हमारा च्याम्पियन उसे कुछ नहीं होगा ओ माई गॉड एक मिरिट वाव तेट मिरिट होगया अंशुल फैल्टार यार वह हमें ऐसे इंतजार करवाएगा रो बीच्छे से निकल जाएगा चल यार रोहिद और वह पेले में इसा कर चुग है तुझे पदा है ना कम ओन लेट्स लीव या टूमिट्स गाइस इस रेकॉर्ड अंशुल तुम बहार आरे हो कि नहीं हम निकल रहे हैं सुनो यह अंशुल बंच रोहिद कहां है सब लो हलो अंसमी कहां है अरे एलुक्तो चलेंगे कि अर्ण कर दो लगता सियाडी बुलाना पड़ेगा शवचो जल्दी यार कॉम्पिटिशन के लिल्ले इठ हो जाएगा जल्ली चलो यार कहां चले गए थे तुम लोग अरे हम लोगो प्रैक्टिस करने गए थे यार अच्छे से प्रैक्टिस कर ले है ना आज सुमिंग कॉम्पिटिशन में आर्जे कॉलेज को हराना ही है हाँ हम जीतकर ही रहें गे यू डान्ट वरी अरे अब हम लोगों कंदर जाने भी दू अर यह अंचल क्यों नहीं पहुचा अभी तक वेडम वही पहुच जाएगा याराइट पर अगर वो टाइम पर नहीं पहुचा तो हमें बहुत सान हो जाएगा और यह जिम्मदारी तुम्हारी है कहदेतीू में पहुचा तो कि देखो जराएगा यह अकेले आया था क्या है नहीं साफ इसके साथ इसके तीन दोस्त और थे जिन में से दो लड़के थे और एक लड़के मैंने उने जाते हुपी देखा इजे लगा सारे लुक चले गया हूंगे उस सिर बेसे चोड़की क्यों क्यों है आपस में जगड अन्शुल है अन्शुल जी बिल्कुल अकड़ गई है बोड़ी नीली बड़ गई है तुम जीत इसका बोड़ी टेमपरेचर कुछ जादे ही थंड़ा है इसका शरीर अरे हां बोड़ थंड़ी तेमपरेचर इतनी जल्दी बोड़ी इतनी धंड़ी कैसे हो गई है उंगलियां कड़क हो गई है खुलने रही है एक है इसके आप में और सब देना कि शायद किसी रसी का हिस्सा हो लगते पानी के अंदर इसने किसी रसी को पगड़ के खिचा होगा इसलिए इसका हाथ कड़ गया पानी के निचे रसी से क्या खिच रहोगा अंदर जाके देखना पड़ेगा पूर्वी अंडर वोटर गेयर मंगा लो प्रेडी आश्वाच चे करो देखो कुछ मिलता है क्या साब पानी भू धंडा है ठंडा दो बहुत है इतनी गर्मी में इतना ठंडा कैसे पानी था प्रेश है अंड है अंड है भी अंड है भाँ कर दोड़्ाया वो हो इंट प्सक्राइबस, फ्सक्राइबस, यह विल्दैस। कर दो दिल्ला कर दो यह कर दो मिल्दैस, चालिदम नहाद! कर दो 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 झाहन परते थाल पराम पा। झाहन कर ठाल नाहन कोईेному कर रेकी प्रादी झाल झाल झाल!! वह एके लगाएम का इङ में गटाना!! झाल!! झाल!! पुझाल!! झाल!! प्रकीम से वाएम उपनाव कर दो कर दो बाद कर दो चार जो जो भाद कर दो बाद कर दोंगा है कर दो जाट जा दो कि तक बाहने सबुहेंड, कि दो एक दो नहीं की अचके आटारी के आटारी के थालगा लुआ दो के ने के थाटारी कि हो यह जो क्लिएभार के दो पाल्या। अच्छी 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 ल हाग। है टेerson प्रॉ बढल पाई के इस सिस्पें में यसा कैसे हो सकता है यह यह टेमपरचर है से नहीं साब, पांच साल की नोकरी में पहली बार इसा देख रहा हूँ और यह, यह मिले है हीरे, तु कहीं अंशुल पानी के अंदर इन हीरों के शक्कर पे तु नहीं गया था हो सकता है, लेकिन अंदर कोई रसी वसी नहीं मेली, यह रसी का निशान कहा से है सर, यह साइकल यहां पर पड़ी हुई थी और बैग में से पंचुल का आयकाड मिला है जे जे एंजी कॉलेज, ओ, यह क्या है टायर के निशान लग रहे है यह टायर के निशान किसी टेमपो या रिक्षा क्या होंगे रसी? यह ऐसे ही रेशे हमें अंचुल के हाथ में मिला है सर, लगता है किसी ने रसी को पानी में से निकाल लिया और चलता बना यह अंचुल उसके दोस्त यहां साइकल पर आये थे तो जो कोई भी यह रसी यहां से लेकर गया है वो इस रिक्षा यार्ट, टेमपो, जो कुछ भी था उसमें गया तो तो तेरे केर टेकर ने कुछ देखा कैसे ने, यह हमसे कुछ छुपा दो नहीं रहा इस बैग में और क्या मिला सर, बैग में अंगुठी है और उसे कुछ चीजे गिफ्ट दी है, वो है अच्छा, तो चलते हैं इस जे जे इंजे कॉलेज में अंशुल और उसके दोस्तों का यहीं से कुछ पता चलेगा एक्सीज़ में, आरे किसी को सुनने के फुर्सत ही नहीं है सर, यह अंशुल तो सुमिंग चैंपियन था, फिर यह डूप के कैसे मरा? वही तो कड़बर है पुर्वी, यह सुमिंग चैंपियन डूप के कैसे मरा? सर, कैटेकर ने कहा कि अंशुल के कुछ दोस्त उसे वहां तालाब में छोड़कर भाग गए हमें यह पता करना है कि अंशुल के वह दोस्त कॉन है जलो, देखते हैं ए रड़के, सॉरी अंशुल, सॉरी, सॉरी एप, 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 जांकोल मुता है? तो कह ताताजी वोलेगा, जलो नो या, मैं और इंतजार नहीं कर सकती, हमें कॉंपटेशन अभी शुरू करना पड़ेगा प्लीस मेड़, अंशुल अभी आता ही होगा, थोड़ा सा रुख जाओ आप एक्स्क्यूज मी, हम लोग सी आईडी से सी आईडी से, सिर आप यहां तो स्पोर्ट्स इवेंट हो रहा है आप लोग यहां पे अंशुल के लिए बेट कर रहे हैं क्या? जी सर, पिछले दो गंडे से मैं कॉंपटेशन चुरू करने के कोशिश कर रही हूं पर उसका तो कोई पता ही नहीं है इनफाक्ट इसके दोसों ने अपने आपको लोकर रूम में बंद कर लिया कॉन दोसों है? सर, वंच, रोहिद और प्रिया लोकर रूम का भार यार बवाल मच्छुका है कौच अमे मार डालेगा चलो यार जल्दी तू चुबबे घ्वच जब तक अंचुल नहीं लोटेगा जब तक आम बाहर नहीं निखलेगा यार तू कार्स, मैंने तुलोगों कहा थे कि अम थोड़े दिर और रुख जाए परे कहा दो तुमने बहुत कुछ था क्या अंचुल लोटा? हम लोग C.I.D. से, दर्वाजा खोलो C.I.D.? दर्वाजा खोलो खोलो दर्वाजा अब सॉरी सर्फ वाँ अंचुल को वाँ पाने में डूपकर मरने के लिए छोड़ा है और यहां उसका इंतरदार करने का नाटक कर रहे हो तुम लोग मरने के लिए फटला? अंचुल मर चुका है अंचुल मर चुका है? तालाब में उसके लाश मिली है सर सर हम लोगों के इस वारे में कुछ नहीं मालूम था सर उसे वाद तालाब में अकेला छोड़ कर क्यो आए सर हमें सच में नहीं बता था हाँ सर अंचुल तो एक स्विमिंग चांप था हमें नहीं बता था कि वो ऐसे मर जाएगा सर वो ऐसे कही बार कर चुका है वो पानी के अंदर रहता है और वो निकलता कहीं और से लेकिन फिर भी वो ठीक टाइम पर पहुंच जाता है अंचुल को पानी के अंदर क्यों छोड़ के आ है तुम लोग क्या वा था पानी कंदर? सर, सर कुछ भी नहीं हुआ था, सर वो तालाव का पानी बहुत ही घंडा था, मैं जादा देदे घंदा नहीं रुक पाया सर, तुम्हे उपर आ गया पानी थंडा था, इसलिए तुम उपर आ गए बाहर आ गए और तुम भी पानी थंडा था, इसलिए बाहर आ गए मैं पानी के उपपर इसलिए आया क्योंकि वो मेरे पैरों में कुछ रसी से सा अटक गया था और मैं डर गया था सर ठंडा पानी और रसी सामत में सर्च जब ये लोग पानी के अंदर गये तो रसी पानी के अंदर ही थी और अंचुल का हाथ भी कटा वा था रसी से अप लोग ने और किया देखा पानी के अंदर एक पा हुझ जेसा कुछ पेले कलर का अट्र का चाली वा पाउच के अट में देखा था पानी के अंदर नहीं कौन कौन दिक्षा वो दिक्षा अंशुल की गर्फिंड अंशुल की गर्फिंड अंशुल की गर्फिंड दिक्षा क्या वो भी शामिल थी गेम में नहीं सब वो जब अंशुल वाँ पहुचा तब दिक्षा वाँ पहले से ही मोजू थी और अंशुल क्या दे दिक्षा ने उसके ह पार उसको हाथ में वो पाउच लोटा हा रहा था लिकिन अथा नहीं दिक्षा मान ही नहीं रहती कहां मिलेगी ये दिक्षा वो वो इसी कॉलेज से सर तो यहीं कहीं मुल जाएगी Excuse me ये दिक्षा कहा मिलेगी It's okay वो रही ये? हाँ Thanks दिक्षा जी जी सु एक बात बताओ कि तुम अंशुल से मिलने गई थी? जी सुर मैं गई थी और तुमने उसके हाथ में एक पाउच दिया था? जी दिया था क्या था उस पाउच में? अंशुल ने मुझे काफी सारे गिफ्स दिये थे बस उसी को लोटाने गई थी क्यों? गिफ्ट को लोटा दिया? वो हमारा कल रात को ब्रेक अप हो गया था मैंने उसे छोड़ दिया बस इसलिए सारे गिफ्स उसे लोटाने गई थी क्यों? ब्रेक अप क्यों हुआ? कि गल्ती उससे नहीं मुझसे हो गई थी मैं उस पे शब कर रहे थी कि वो किसी और के साथ घूम रहा है बैस उसका पीछा करते करते कल रात को तुम तुम यह क्या कर रहे हो अंचु अंचु छोड़ो अंचु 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 तुम्हारा पिछा कर रहे हो मेरा पीछा लेकिन मेरा पीछा यहां पी क्यो कर रहे हो इतनी रात को तुम तुम इतनी देर इतनी रात को यहां क्या कर रहे हो किस से मिल लाया हो तुम अरे किसी का जजान ने कर रहे है क्या पकवास कर रहे हो क्या बोल रहे हो तुम इस वांचु अंचु यू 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 दू बाइगी. अच्छूदम क्या हक रियर? श्षछ! उर झाल तुम यहां किसी को नहात देखने आयों, हाँ? अरे, मैं बहुत जरूरी कामसा है था, तुमने देखा, वो चीज तलाब के अंदर ही छुपाई कई है अंशुल तुम पागल हो गया है, हाँ मैं पागल हो गया हूँ, एक काम करोगी तुम यहां से दफा हो जाओ और मुझे माफ करो, जाओ जो मिलना है कल मिल के बाद बता दुआ चलो जाओ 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 यहां सिर्व भूट वाला आत्मी इतनी रात गय है, पानी में क्यों कोदा होगा, हीरों के लिए, हो सकता है, पर एक बात समझ में नहीं आ रही है कि अंचल को उसके बारे में कैसे पता चला, यह कुछ और ही चक्कर है, जरसारंकी, बड़ी आसानी से इसकी उठी खुल रही है, हाँ, दिखने में आसान है बास, लेकिन आसान दरसल है नहीं, तो वो स सब पसीने पसीने घरो, रसल इसकी लाश सरदी के ओज़े से इतनी अकड़ गे थी, कि पूरी लेब के इसी मुझे बंद करने पड़े, तब जाकर के खुल रही है, तब जाकर के खुल रही है, अच्छन, वेरों के लिए ही, उस ताला में पानी के नीचे गया था, पीरह ली ने गया था और पामात हो गई मुश्किल से एक रहात लगा मुश्किल तो जरूर होई होगी दया तो कि इसकी मौत हुई है सर्दी की बज़े से ऐसा लगता है मानो ये अंटार्टिका के समंदर में तेर रहा हूँ मतलब सारू की तेरे खहने का मतलब है कि किसी अर्टिफिशल तरीके से उस तालाप का वही हिस्सा ठंडा किया लगया हाँ बस तो शायद किसी ने पानी में बर्फ कि सिली डाल दियो अब बर्फ का स्लैप इतने आसानी से पानी के नीचे नहीं जाता दया बाया हाथ छिल गया शायद बर्फ कि सिली वहां पर टेंपो में लाई गई होगी मतलब जो कुछ भी हुआ है इन हीरो की वजे से ही हुआ है लेकिन सार, इन हीरों के बारे में तो किसी को कुछ पता ही नहीं, ना ही अन्शुल के दोस्तों को और ना ही उसके ऐसके कॉलेज में किसी को? आभी हम पता लगा लेंगे, अन्शुल के घर की अच्छी तरसे तलाशी लेते हैं, कुछ ने कुछ तो ज़रूर मिलेगा और एक बाद सार, अगर बर्फ की सिलनियां टाली गई या पानी धंडा करने के लिए, तो वो आसपास के किसी बर्फ की कारखाने से लाई गई होगी। हाँ, तो विर आसपास जिपने में बर्फ की कारखाने हैं, वहाँ से पता लगाते हैं किसने बर्फ की स्लैप्स खरीदे थे, आप लोग, जी हम लोग CID से, अंशुल का कुछ पता चला, जी हाँ, पता चल गया आप, अंशुल के बारे में पूछता चल गया उसे हीरे पसंद तेकें, वह हीरों का बिजनेस करता था, हीरे, क्या बात करें आपसर, अंशुल की पापा की जाने के बाद हीरे तो बहुत दूर की बात है, पीतल भी बहुत मुश्कल से नसीब होता है कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको पता ना और वो वो बिजनेस करता हो जिसका बेटा हीरे जैसा हो न उसे हीरों की क्या ज़रुत हर बात में अवल है मेरा बेटा फिर चाहे वो पढ़ाई हो या खेल कूल हम अचुल का कमरा देख सकते हैं हाँ जरूर देखिये या हम पांच लाग कैश इतनी सारे पैसे कई अंचुल वाके में हिरों का व्यापार तो नहीं करता था एक ही गर में रह रहे हैं मा और बेटे हैं और मा को कुछ बता ही नहीं हो जे पांच लाग करता है हम देवी परसुख में बैंक डकहती यार यह अंचुल का ही हेरों के डकहती तो नहीं करता था कोई गैंग में तो नहीं है भूँ पंदरा जून किस परदीश जून यह जिस दिन डकहती होई है उस दिन तो अंचुल जरूर ज़र से गयाब होगा उसकी माँसे पूछ लेते हैं सब के बारे में हम यह पांच लाग रुपए कैश मिले हमें अंचुल के कमरे से इसके बारे में आप कुछ बता सकते हैं नहीं सर यह कहां से है मैं हमें शक है कि वो पंदरा जून और 21 जून तीस जून जी पंदरा एकिस और तीस जून को अंचुल कहा तक कुछ याद है आपको जी सर हम गाउं गए थे अंचुल की कॉलेज की चिट्टियों में मैंने तो अभी तक टिकेट भी संभाल का रखा है मैं अभी दिखाती हूं आपको यार वो अंचुल के बारे में बताना तो पड़े कही है सर मैं देखती हूं मिल क्या ठीक है थैंक्यो थैंक्यो पेरिमाच अब देख लो यार अगर अंशुल ने चोरी नहीं किया है तो फिर यह चोरी की कटिंग उसने क्यों रखी हुई है कहीं चोरों को जानता तो नहीं था हाड़ोक सर क्या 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 तालब के अंदर से जो हीरे मिले थे जो अंशुल के मुट्टे में मिले थे नकली है तालब अंशुल नकली हीरों के चक्कर में मारा गया शाद अंशुल को पता नहीं था के हीरे नकली है लगता यह पूरी एक साजिश है ताके अंशुल तालब के अंदर जाए और मारा जाए यह तो बड़ा चक्कर हो गया एक काम करते हैं जिन जिन दुकानों में डेकाती हुई है वहां की CCTV फुटेज द्यान से देखते हैं पता तो चले यह असली नकली हीरों का खेल खेला किसने यह सरीए पंदरा जून की रॉबरी का फुटेज है दुकान के अंदर के कैमरा का फुटेज दुकान के अंदर के कैमरा का फुटेज यह है 21 जून की रॉबरी का दो लोग है यह सब तीस चून का फुटेज अब जी तेक बड़ एक शॉट को फ्रीज करो यह जूते जूते भी जूम कर जड़ा जूता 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 ताहां पर देखे हैं जूतों को बड़ा सब मैंने यह जे एंजी कॉलेज के लॉकर रूम में देखा सर लेकिन सर इस डिजाइन के जूते तो कई लोग पहनते हैं जो तुमारे पास भी ऐसी जूते सर तालाप के पास एक बर्फ का कार खाना है एक किलोमेटर के दूरी पर वाई से बर्फ खरे दी गई थी क्या पता लगाया कि इसने करीदा था बर्फ सर दो लड़किया थे उनके बारे में कुछ पता चला है हुलिया वागे रहा कुछ सर वो कार खाना वाला क्या था कि यह लड़के कुछ अठा उननी साल के थे चहरा तो उसने देखा नहीं एक हुलिया मिला है बड़ी मुश्किल से वो भी आदा टोपी से ढखा हुआ है तो इन दोनों चोरों में से एक यह है अब यह देखना है कि यह जूते इनके पास है क्या सुना है संक्रमन ज्वेलर्स में नया माल आया है क्या बोलता है लुटले चल आज हाथ साफ करी लेते हैं लेकिन सबसे पहले बॉस को पूछना पड़ेगा अगर मना कर दिया तो देख पूछने की कोई जरूत नहीं है चल आज जाकर हाथ साफ करी लेते हैं नहीं नहीं पं मेंसेज कर दिया लोग चांट येस जल्दी कर जल्दी अजी रुकतू क्या दास्टू दुकान है यार लगता है आज तो हमारी लग गई दुकान तो ठीक है लेकिन चल्दी सामान रख चल अबी चल्दी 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 प्रावाद प्रावारी यह क्या हो रहा है साब, कोई भूतूद्टो नहीं यह लिए यह लिए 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 खरीदारी हो रही थी अब थोड़ी सी खरीदारी हमारे दुकान से भी कर लो चल भाप इसना पीसरत प्रफ चанов कर दो! इसना पीसरत, इसना पीसरत! झाल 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 अंशुल को एक बहुत ही अद्बुत तरीके से मा रहा है तालाप के एक हिस्से वे बर्फ किसली डाल के उसे और थंडा किया गया और वो बर्फ यहीं के पास के कारखाने से लाई गई है और उसे लेने गए थे दो लड़के टेम्पो में और वो दो लड़के रात में जेवरों की चोरी करते हैं और दिन में कॉलेज में पड़ाई हैं और वो है तुम प्रोईट और पंच अब बताओ कैसे मारा तुम लोगोंने अंचुल को सर्थ हमने अंचुल को नहीं मारा हमें तो सिर्फ तैयारी करने को कहा गया था सर्थ यहाने के तीस मिनिट पहले ही हम बर्फ को टेम्पो में लाएं और फिर बड़े मैंद से हम वो बर्फ तालाब में ले गए और फिर बर्फ के स्लैप्स को पत्थरों से बांद कर तालाब में डाल दी हैं और उसरत पानी में कूदें ताके अंशुन को यकीन हो जाए कि वो हीरे वाकई इस तालाब के अंदर चुपाएगे सर हमने उसे एक फेक कॉल के जरिये बता दिया था कि रात को बारा बज़े कोई तालाब में हीरे चुपाएगा है अज आत को बारा बज़े तालाब में हीरे चुपाने का प्लाण है नकली हीरे नकली हीरों का पॉच तुम लोगों ने वर्फ के नीचे दबा दिया हाँ सर और रसी को पूल से बांधिया था और सर अमने उसमें एक सेंसर भी बांधा था और अंशुल जैसे नीचे गया हुआ मैं इंच कर दो हाँ मैं का ठांत से खांब एंसु कि याँैसे चाले रया है अधिन लगा था तो रिमोट भी जरू किसी नहीं दबाया होगा है सर आप हमारे यकीन कीजिए अंचुल को मारने का हमारा को ही प्लान नहीं था हमें तो पता ही नहीं था सर कि इसका अंजाम गी होगा हाँ सर हम तो लॉकर रूम में भी इसी बात को लेका जगड रहते हैं किस ने दबाया रिमोट हाँ तुमनों नहीं बताओगे तो फिर हम बताते हैं तीन लड़के पानी के अंदर थे और एक लड़के बाहर थी प्रिया जी तुमने रिमोट दबाया जैसे ही तुमने रसी को हिलते वे देखा प्रिया को पता चल गया कि अंशुल पानी के नीचे पहुच गया उसने उस रिमोट का बटन दबा दिया और थोड़ी देर बाद उस रसी को निकाल दिया अब बता परिया क्यों किया तुमने यह सब तुझे अंशुल को किसी भी हालत में बारना था ने लालची इंसान को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं है अंशुल को पता चल गया था कि रात पे जेवरों की चोरी मैं करवाती हूँ और वो वो मुझे ब्लाक मेर कर रहा था मेरा पीछा ही नहीं चोड़ रहा था तुम इसलिए तुमने यह प्लान बनाया जी परना पूरे कॉलेज में मेरी बतना भी हो जाती क्या लगा तुमें बर्फ का इस्तिमाल करने से सारे सबूत पिगल जाएंगे इतना दिमाग पढ़ाय पे लगाती ना बहुत पाइदा होता तुमारा पर अब तो सिफ नुकसान ही नुकसान है अंशुल का खून किया तुमने पर मिला क्या जिंदगी बर की बदनामी और जेल की सलाक है झाल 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 झाल